Thank you Father, Hallelujah इस सुबह का समय हम परमेश्वर का दनिवाद करना चाहते है के आज उन्होंने हमें और एक आउसर साथ में मिलकर उनकी स्तूती करने के लिए हमें दिया है वो राजा है और वो प्रबू है हमारे हर एक दीन जो हम प्रुथवी पर बिता रहे है वो उनकी करूना का फल है तो आईए आज हम साथ में मिलकर एक मन से वो जिन्दा परमेश्वर जो एलशदाई है जो स्वयम अपने आपको टिकाए रखता है जो किसी पर भी निर्बर नहीं है उस परमेश्वर की हम स्तुति करें आईए थोड़ा समय हम हमारे जो दीन के कार ये है अगर हम उस से थोड़ा आराम लेकर संपुर्ण रिती से परमेश्वर के चरणों में हम बैठें और समय हम हमारे आखें बंद करेंगे और अगर आप को पवित्रा आत्म अगुवाई कर रहा है तो आप अपने हाथ उठाकर अपनी आख बंद करकर मेरे साथ ये गाना गा सकते हो आप आप पॉब हो Willow Hallelujah Thank You Jesus Wandnot करो तेरी वंदना करो Hallelujah वंधना करूँ तेरी वंधना करूँ वंधना करूँ आलेलुया रिवाला लाला वंदना करो आलेलुया वंदना करो तेरी वंदना करो स्थूती करो स्थूती करो आलेलुया स्थूती करो स्थूती करो स्थूती करो तेरी स्थूती करो स्थूती करो तेरी स्थूती करो आरादना करो आलेलुया तेरी आरादना करो आरादना करो तेरी आरादना करो तेरी आरादना करो आरादना करो आरादना करो आरादना करो तेरी आरादना करो तेरी आरादना करो आरादना करो आरादना करो आरादना करो तेरी आरादना करो तेरी आरादना करो तेरी आरादना करो आरादना करो वढन दिना करूँ वढन दिना करूँ वढन दिना करूँ वढन दिना करूँ Thank you Lord. I praise you Lord. Glory belongs to you. All glory belongs to you God. All power belongs to you सारा सामर्थ सारा पराकरम पिताजी आपका है राजा Oh hallelujah Thank you Jesus, thank you Lord You are in the midst of your people Lord आप आपके लोगों के बीच में सारे संतों के बीच में आज आप हुजूर हजूर हो पिताजी हम आपका धनेवाद करते है Hallelujah, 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 Hallelujah Hallelujah, Hallelujah Halleluja, दादा, दादा, दा-ला-ला-ला-ला-ले Oh re-re-re-re-re-re-re-re-re-re-re सतुती करो तेरी स्टु तेकार। स्टु तेकार। तेरी स्टु तेकार। वंदना करू तेरी वंदना करू हालेलुया, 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 हालेलुया ओ राजा, आपके लोगों के बीच में आज आपना सिहासन कर दीजिए राजा हम जहां पर भी है, शारिरिक रिती से हम दूर है सायद एक किलो मिटर, दो किलो मिटर, हजारों किलो मिटर का अंतर हमारे बीच में है हो सकता है, मगर आपकी आत्मा हमें जोडती है हालेलुया, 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 हालेलुया आत्मा हमें मदद करती है आपकी स्तूती करने के लिए हालेलुया धन्यवाद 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 राजा ओ सारा मान आपको मिले सारी महिमा आपको मिले हालेलुया सिहासन पर विराजमान मेमने हम आपकी स्तूती करते हैं एलेलुया, हलैलुया, हलेलुया हलेलुया, हलेलुया, हालेलुया, राजा हु 2019 भ्र tokenом हार छिम फ्र agож madam कि व variants प्रभु मेरा जीवन तुने इतनी आसी शोग से भरा इसलिए मैं कहता हूं तुझ से प्यार है मुझे और उचा उचा तेरा नाम रहे आपका नाम उचा रहे मैं घटू और आप बढ़िये राजा मेरी कोई अच्छी गाने की विध्या नहीं राजा मेरी बजाने की कोई अच्छी कारीगीरी नहीं राजा पर आप उचे मनाए जाओ राजा क्योंकि आप सुरुष्टी करता हो एल शदाई अदोनाई राजा आप हो आपके शब्द से आपने सारी पृत्वी को जकड के रखा हुआ है आपका बच्चन हमें बताता है कि आपने अपने शब्दों क द्वारा इस पृत्वी को बनाया है और उस शब्द से ही सारी पृत्वी, सारी चीजे एक जूत होके रही है ठाप Kerryा, अलेलूए शब्द सेरी औरे, और द्वारा आप склад होड़И को जलेम द्वारे, और सिना बरdoors आप है हुआ मैंदाब्स पृत्वी को बनापे सिना औरुए पृत्वी मैंद पृत्वyang शरी Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise your name, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. वो परमेश्वर वो अपने आपको अलग-अलग रिती से प्रगट करता है। उनका नाम एलशदाई है, अदोनाई है, इलोहिम है। उस परमेश्वर की स्तुति करने के लिए हम अगर हमारा पूरा जीवन वी व्यत्ता है। तो भी वो बहुत कम है। मगर जो समय परमेश्वर ने हमें इस पृत्वी पर दिया है, वो समय हमें उनकी स्तुति करनी चाहिए। और हम आगे गित में जाए। उससे पहले मैं आपको दो-तिन चीज़े बताना चाहता हूँ जो पिछले दिनों परमेश्वर ने मुझे बत जो हम करते हैं, स्तुति शब्द उसको इंग्लिश में प्रेज, प्रेज बोलते हैं, प्रेज, जाने के हिंदी में स्तुति कहता है, गुजराती मापड़े ने आप स्तुति, वो कही है अचिया, स्तुति, ये शब्द अगर आप हिब्रू में देखने जाओ, तो उसके कई शब्द उसके बारे में लिखे गए हैं, मगर उसका जो ट्रांजलेशन हिंदी में या इंग्लिश गुजराती में हुआ है, वहां उसको स्तुति, केवल स्तुति के रिच से लिखा गया है, मगर आप अगर ओरिजिनल भासा में अगर देखोगे, तो आपको और गहराई से पता चलेगा कि ये स्तुति क्या है, हमारे पास आज समय नहीं है, मगर कभी और समय पर हम इसके बारे में हम सीखेंगे और ज्यादा पूरे दिल से हम वो सीखने के दोबारा परमेश्र की हम स्तुति कर सकेंगे, मगर आज मैं आपको तीन या चार शब्द बताना चाहता हू जो के हिब्रु में स्तुति और इंग्लिश में प्रेज या हिंदी में स्तुति हिब्रु में अलग-अलग शब्द उसके बारे में लिखे गया है, जो पहला शब्द लिखा गया है, वो शब्द है हलाल हम बोलते हैं, यह हलाल जब हम बोलते हैं, उसका जो हालेलुय शब्द का मतलब है कि आप पागलों की तरह या पूरे रिती से जैसे कि आप परमेशर में खो गए हो, उस तरह से उनकी स्तूती करते हो, वो शब्द उसका अर्थ हलाल, उसका मतलब है कि आप पागलों के तरह, English में उसको लिखा गया है कि इसका मतलब कि अपने आपको आप जैसे कि पागलों कुछ आपको पता नहीं चलता है, उस तरह के उस तरीके से आप अपने आपको लोगों के सामने रखते हो, जैसे कि राजा दाउट स्तूती कर रहा था और लोग उसको देख के बोल रहे थे, अरे बाबा, यह तो इसराइल का राजा है और यह क्या कर रहा है, मगर उसके दिमाग में जो था के वो परमेश्वर महान है, जिसने मुझे मिट्टी से लेके, जिसने मुझे जब मैं चरवाहा था, वहां से उठा कर, मुझे इसराइल का सबसे बड़ा राजा बनाया है, वो परमेश्वर की मैं अस्तूत करो उस तरीके से वो नाच रहाता है वो शब्द जो बोलते हैं उससे बोलते है हलाल, हालेलुया जिस पे से आता है दूसरा शब्द जिससे बोलते है उसका मतलब है तहीला तहीला वो गाने के द्वारा प्रमेशर की स्थूति उसको तहीला बोलते है और तीसरा एक सब्द है उसको बोलते है जमार ज-a-z-a-m-a-r जमार उसका भी जो ट्रांजलेशन हिंदी में या गुजराती में हुआ है उसको स्तूती उस तरीके से किया है हम कभी और समय पर देखेंगे कहां-कहां इसके बारे में लिखा गया है कहां-कहां उसका शब्द इस्तमाल किया गया है हम अगले समय कभी देखेंगे मगर जमार का मतलब है कि जो string instruments इसका मतलब कि जो बाजिंत्र है उस पर बजा के परमेश्वर की स्तुति करो उसे जमार का अर्थ किया गया है तो भाईयों और बहनों बेटे बेटिया मैं आपको बताना चाहता हूँ कि परमेश्वर की स्तुति वो केवल एक गाना गाकर दो गाना गाकर तीन गाना गाकर या फिर हम music बजा कर एक ही रिती से करे वो परमेश्वर की स्तुति बहुत कम हो जाएगी मगर जब हम पवित्र वच्चन में देखते है तो परमेश्वर की स्तुति अलग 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 रिती से कर रही जाती है मगर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि परमेश्वर की सही माइने में स्तुति कभी हो सकेगी जब आप परमेश्वर को पूरे दिल से जानोगे कभी-कभी नो कैसा होता है कि हम जब परमेश्वर की स्तुति करते है तब हमारा दिमाग लंडन में घुमते रहता है नियॉर्क में घुमते रहता है चेन्नाई में घुमते रहता है केरला में घुमता है अमदाबाद में घुमते रहता है you know ctm में घुमते रहता है cg ror पे घुमते रहता है परमेश्वर की जब हम स्तुति करते है तब ही हम पूरी तरह से परमेश्वर की जो जो उसका कैरेक्टर है उसमें हम खो जाए जो उसका व्यक्तित्व है वो हमारे दिमाग में जैसे के लाइक उसका कबजा पाने आए कभी हम पूर्न तरह से उसकी स्तूती कर सकेंगे तो भाई और बैनों मैं आपसे बताना चाहता हूंगे जब भी भी आप परमेशर की स्तूती करो उसमें खो जाए हरे एक बाते आपके दिमाग में से निकलना जाए कभी-कभी लोग जब स्तूती करते है तब एक पास्तर साब मुझे बहुत साल पेले बता रह था बाई जीमी आप स्तूती करा रहे हो तो ऐसा करो के पहला गित धीरे से करो दूसरा गित इसा ओर फास करो ऐसे ऐसी तरह से गीत गाओ मैंने बोला पास्टर साब ऐसा बाइबल में तो नहीं लिखा है मगर आप बोलते हो तो मैं करूँगा मगर मैं आपको भाईयो बेना बताना चाहता हूँ कि स्तुती दिल की बात है उसकी कोई पद्दती नहीं है क्योंकि परमेश्वर जिसने हमें बनाया है वो हमारे दिल को देखता है तो आईए उस परमेश्वर की हम स्तुती करें गीत पे ने जाईए वाजिंत्र पे ने जाईए मगर दिल पर जाईए परमेश्वर कौन है उस पर आपका भरोसा रखिए उस पर आपका ध्यान केंद्रित हो तो मैं आपको बोलना चाहता हूँ कि वो स्तूति आपो आप आपके दिल से निकलेगी और जैसे हम गीद गाएंगे उसके शब्द आपको छुएंगे और आप सही माइने से परमेश्वर की स्तूति कर सकोगे तो अब जहां कई भी हो आईगी हम साथ में मिलके परमेश्वर की स्तूति करेंगे Hallelujah! Thank you Jesus! सुथी आराधना, आराधना सुब के समय, शाम के समय, आराधना पिता को सुब के समय, शाम के समय, आराधना पिता को आराधना, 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 शुथी आराधना, आराधना आराधना, आराधना, शुथी आराधना, आराधना आलेलुया आलेलुया आत्म तुझे आराधिना नेरे साथी तुझे आराधिना पवित्र आत्मा तुझे आरादना मेरे साथी तुझे आरादना स्वर्ग के पिता तुझे आरादना मार्ग दर्शी तुझे आरादना स्वर्ग के पिता तुझे आरादना मार्ग दर्शी तुझे आरादना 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 स्थुत्य आरादना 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 स्थुत्य आरादना आरादना जीवित बली तुझे आराधना, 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 बादल के खंबे तुझे आराधना, तेरे मसी तुझे आराधना, बादल के खंबे तुझे आरादना, मेरे मसी तुझे आरादना आरादना, आरादना, स्थुत्य आरादना, आरादना, आललुया आरादना, आरादना, स्थुत्य आरादना, आरादना, आललुया पवित्र आत्मा तुझे आराधना स्वर्ग के पिता तुझे आराधना पवित्र आत्मा तुझे आराधना स्वर्ग के पिता तुझे आराधना पर्ग खशी तुझे आराधना मेरे मसी तुझे आराधना बादल के खंबे तुझे आराधना मेरे मसी तुझे आराधना जीवन जल तुझे आराधना, मेरे साथी तुझे आराधना आराधना, आराधना, hallelujah, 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 hall ताली बजा के उसके नाम की धनिवाद बुले आलेलुया, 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 आलेलुया वो ही तेरे अदर्म को शामा करता है तेरे सब रोगों को चंगा करता है वो ही तेरे अदर्मों को शामा करता है तेरे सब रोगों को चंगा करता है वो ही तो तेरे प्रानों को दास होने से बचाता है ए मेरे मन यहोवा को धन्य धन्य कहो एै मेरे मन यहोओँ आको, धन्या धन्या कहो, जो कुछ भी मुझ में है, उसको धन्या कहो, और मेरे मन एहो आको हलेルजय अरे देश्य धी तो हलेルजय और से निकला दल दल की किछ्से मुझे उबारा सत्यनास के गड से मुझे निकला, गल्दल की कीट से मुझे उबारा, मेरे पेरों को द्रड किया है, चटान पे खड़ा किया है ए मेरे मन यहोवा को दन्य धन्य कहो जो कुछ भी मुझे मैं है, उसको दन्य कहो ए मेरे मन यहोवा को दन्य धन्य कहो ए मेरे मन यहोवा को दन्य धन्य कहो एंहों आके दूतो उसको धन्य कहो एंहों एंहों आके दूतो उसको धन्य कहो है सारी सुष्टी उसको धन्य कहो उसके राज के सबस्तानों में यहोवा को धन्य कहो है मेरे मन यहोवा को धन्य धन्य कहो है मेरे मन यहोवा को धन्य धन्य कहो ए मेरे मन यहोवा को धन्य धन्य कहो ए मेरे मन यहोवा को धन्य धन्य कहो दल दल की कीच से हमें निकालने वाला परमेश्वर है सत्यनास के गड़ से मुझे निकाला दल दल की कीच से मुझे उबारा मेरे पेरों को ध्रड किया है चत्तान पे खड़ा किया है ए मेरे मन यहोवा को धन्य धन्य कहो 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 Thank you, Jesus. Thank you, Lord. यहोवा के दूतो उसको धन्य कहो, है सारी स्रुस्ती उसको धन्य कहो. सारे दूतो, हालेलुया, उसकी आगना मानने वाले दूतो, यहारा बाले, आलेलुया, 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 मैं आपको बताना चाहता हूँ कि परमेश्वर की आत्मा हमारे बीच में है, आप कहीं पर भी अपना मन न लगाए, कभी कभी लोग जब हम स्तूति करते तब वो बाइबल के पन्ने आगर पीछे करा करते हैं, अगर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर परमेश्वर आप आप से बाते कर रहा है तो आप उनकी इस तूती में लगे रहिए, उनकी आत्मा आप से बात करने पाए, आपका मनिहा मननत लगाइे, oh रहाया शेंदीरी साथ खलारवालालाला, oh हालेलूया, oh यहोओा के दूतों उसको धन्या कहो, है सारी सृस्ती उनको धन्या कहो, oh आलेलुया, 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 आल चुना खुदा मेरे लिए ही काफी है तेरा जरा साही चुना खुदा मेरे लिए ही काफी है तेरा जरा साही चुना खुदा मेरे लिए ही काफी है तेरा जरा साही चुना खुदा मेरे लिए ही काफी है अलवा परमेश्वर का येश्युमसी का हमें जरा साही चुना हमारे लिए काफी है उसका एक One Touch of Jesus उसका जरा साही चुना हमारे जीवन को बदल सकता है बदल देता है हमारे बीमारी को दूर कर देता है हमारे सारी बेचेनी को वो दूर कर देता है Hallelujah क्योंके वो हमें बनाने वाला रचने वाला परमेश्वर है हाललुया, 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 हाललुया मेरे गुनाहों की माफी को मेरे खताओं की माफी को मेरे गुनाहों की माफी को मेरे खताओं की माफी को एक कत्रा येशु तेरे लहू का मेरे उधार को काफी है तेरा जरा साही चूना खुदा मेरे लिए ही काफी है तेरा जरा साही चूना खुदा मेरे लिए ही काफी है तेरा जरा साही चूना खुदा तेरा जरा साही चुना कुदा मेरे लिए ही काफी है Hallelujah, Hallelujah Thank you Lord Thank you Jesus, thank you Lord Thank you Lord Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah Holy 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 तेरी रूप का ये गहरान शाँ मेरे लिए मेरे रूप काफी है राजा तेरा जरा साही छूना खुदा मेरे लिए ही काफी है तेरा जरा साही छूना खुदा मेरे लिए ही काफी है तेरी रूप का ये गहरान शाँ तेरी रूप का ये गहरान शाँ मेरे रूप काफी है तेरी रूप का ये गहरान शाँ Let's get drenched in the Holy Spirit. आये हम पवित्र आत्मा में हम हो जाए। आये हम अपने आपको भूलकर हम उस पवित्र परमेश्वर की हुजूर ही में हम हो जाए। आये हम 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 Thank you Lord. हमारे पास अच्छा पैसा बैंक में हो सकता है, हम तंदुरस्त हो सकते है, हमारी उच्छी पदवी हो सकती है, शायद हम अच्छे प्रचारक हो सकते है, शायद हम अच्छे पास्वान हो सकते है, हम अच्छे पास्टर हो सकते है, तो हमारे द्वारा कई लोग परमेश्वर में शायद हो सकते हैं, मगर तो भी वो सारी चीजे हम परमेशर के आगे, हमारा जो मुगट है, वो परमेशर के चरणों में आके हम दाल देंगे और परमेशर को बोलेंगे, परमेशर मैं कुछ भी नहीं हूँ आपके सामने, जो भी है मेरा वो आपी का दिया हुआ है, Haleluya, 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 Haleluya Thank you Jesus, thank you Lord Haleluya परमेश्र को दन्यवात करते है हम Haleluya, Haleluya और एक हम गाना गाएंगे और परमेश्र की स्टूति करेंगे परमेश्षवर दयालू परमेश्षवर है वो दया का राजा है कभी-कभी हम लोग दया और कुरूपा में अंतर नहीं समझते हैं हम छोटी सी एक कहानी बात करके हम एक गाना-गा कर हम पास्टर साप को वापस करेंगे एक बड़ा ही मश्यूर और ऐसा ताकत और राजा था उसके सामने एक चोर एक बड़ा खराब अपरादी आके खले रहता है और अपरादी का जो अपराद था वो बहुती खराब गिलोना अपराद था और राजा नियाई राजा है तो दो चीजे यहां हो सकती है राजा वो अपराद इसे पुछता है कि मैं तुझे क्या करूँ तो वो बोलता है कि राजा मेरे अपराद के कारण तो मैं जेल में या मेरा मुरुत्यू निश्चित है दंड आगना मुरुत्यू आगना मुझे मिल सकती है मगर एक ही चीज है जिस से मैं छूट सकता हूँ ध्यान रखे भाई और वेनो एक ही चीज है अगर आप वो मुझे मुझे पर करोगे तो मैं छूट सकता हूँ और वो है दया Lord can let you go because of his mercies उसको mercies बोलते हैं mercies दया, दया, दया के कारण हम मिट नहीं गए प्रभू की दया हम पर है दया, दया उससे कहते है कि जो चीज हमें मिलनी चाहिए वो हमें नहीं मिलेगी कि परमेश्वर ने येस्व मस्सी को ओ क्रूज पर उसके मृत्य के द्वारा हमें उससे छुटकारा दिया है और दंडागना से और परमेश्वर ने उससी के कारण हम पर दया की है दया का मतलब है दया का मतलब है दया का मतलब है the things which we should be receiving we should be getting it, we will not get it you know the punishment which we should be getting we will not get it because of its mercy उसकी दया के कारण, हालिलुया और एक हम गाना गाएंगे और परमेश्वर की स्तुति करेंगे गाने के शब्द बूते है हर दिन हर शाम तेरी भलाई मुझको गहरे तेरी भलाई तेरी भलाई तेरी भलाई जीवन देती तेरी भलाई परमेश्वर की भलाई के लिए मुझे जीवन मिला है आप सभी जो परमेश्व पे येश्यू मसी पर वरोसा करते हो वो भलाई के कारण आज येश्यू मसी में हो हालेलुया उसकी भलाई के कारण हम मिट नहीं गए है हालेलुया हालेलुया थैंक यू लॉर्ड थैंक यू जीजस हर दिन हर शाम तेरी भलाई मुझे को गहरे तेरी भलाई जीवन देती तेरी भलाई जीवन देती तेरी भलाई दुप्त करती तेरी भलाई जीवन देती तेरी भलाई दुप्त करती तेरी भलाई दुप्त करती तेरी भलाई वन देती, तेरी भलाई, हाललोया, हाललोया, ओ, तेरी भलाई की चर्चा करूँ मैं, तेरी भलाई की महिमागाऊं मैं, तेरी भलाई की चर्चा करूँ मैं, तेरी भलाई की महिमागाऊं मैं, तेरी भलाई, तेरी भलाई, तेरी भलाई, जीवन देती, तेरी भलाई, तेरी भलाई, जीवन देती, तेरी भलाई, आललोया, आज हम एक जगह पर परमेश्वर का वच्चन देने गये थे में और मेरे साथ मेरे एक मित्र है पास्टर साब है वो आये थे जब भी उनसे मैं बात करता हूँ तो मुझे बहुत आनन्द होता है वो भाई साब के जीवन 25 साल डारू में गया सुबह से साम तक दिंका करीबन 500 डॉलर जिसका बोलते है या 500 जो वो दुसरी कंट्री में थे पहले वो वो है थे या ऐसा कोई दुसरी कंट्री में थे या I think दुसरी कोई अमेरिका में थे मगर इतना डारू पिते थे पूरा दिन इतनी बॉटल पिते थे और जो नहीं करना चाहिए वो गलत-गलत रास्ते पर उनका जीवन था जुगार में दारू में गंदी जगा पर जाना मगर जब परमेश्वर ने उनसे बात की उनका जीवन बदल गया और परमेश्वर की दया के कारण आज ओक पास्टर है और जब हम साथ में जा रहे थे तो वो जैसे परमेश्वर का वाच्चन लोगों को दे रहे थे रास्ते में मैं देख रहा था कि उनके जीवन में इतना आनन था कभी-कभी लोग उनके से बात ने गुसा होके बहुत नहीं चाहिए हमें परमेश्वर का वाच्चन वो बोलते थे आप परमेश्वर मेरा जीवन बदल दिया है मैं कैसा गंदा था मगर परमेश्वर ने जीवन बदल दिया ऐसा रास्ते में बोलके लोगों को दे रहे थे तब मैं सोच रहा था कि परमेश्वर आपकी दया के कारण ये इनसान आज आप आपको पहचानने लगा है और वो दया उन्हें आपके बारे में रास्ते में लोगों को परमेश्वर का वच्चन बाटने में मदद कर रही है जब परमेश्वर की दया हम पर आ जाती है उसके करण जब हमारा जीवन बदल जाता है तब हम परमेश्र की दया के बारे में लोगों को बताते हैं मैं रास्ता में जाता हूँ कभी कभी लोग हमसे व Wales नहीं लेते हैं मगर हम मुझे बूलते कि देखो हमारा जीवन बदल गया है हम कैसे थे कहाँ थे मगर परमेश्रन हमें नया जीवन दिया है आपको भी परमेश्र नया जीवन दे सकता है आपको यहाँ वहाँ पटकने की जरू नहीं है आपको दारू के पास दौरने की जरू नहीं है शांती के लिए आपको किसी गंदी जगा पर जाने की जरू नहीं है शांती के लिए मगर परमेश्र की दया है आप पर वो आपको बदल सकता है यहसा हम बोल सकते है because and because of the mercies of the Lord केवल और केवल येश्यु मसी की दया के लिए है आएए हम अमारे आखे बंद करें और हम परमेश्वर से बोलें आलेलुया, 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 आलेलुया तेरी भलाई की चर्चा करूं मैं तेरी भलाई की मैमा गाऊं मैं तेरी भलाई की चर्चा करूं मैं तेरी भलाई की मैमा गाऊं सोची, आप कहां थे? कैसे हाल में थे? आज परमेश्व ने आपको कैसे बदल दिया है वो आपके अच्छायों के लिए नहीं है It's not because how good you are or how good you were But because of the mercies of the Lord सोचे Alleluia तेरी भलाई की चर्चा करूँ मैं तेरी भलाई की मैं मांगाओं मैं तेरी भलाई, तेरी भलाई जीवन देती तेरी भलाई परमेश्व हम शायद पूरी रात, पुरा दिन निकाल दे आपकी दया की चर्चा करने में, स्तूति करने में तो भी वो कम है मगर जो भी समय हमारे पास था, उसके लिए हम अपे दनिवात करते हैं हम हमारा शिर जुका कर आपको स्तूति करते हैं Alleluia Thank you Jesus Thank you Father